स्वागत है एक बार फिर से Options For Tomorrow के इस यूट्यूब चैनल पर और पोजीशन एनालिसिस करने वाले हैं हम 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि क्या ये जो फॉल आज हमें एक ड्रेस्टिक फॉल दिखाई दिया वो कंटिन्यू रहेगा या फिर कोई एक रिवर्सल पॉइंट आने वाला है। जो भी पॉसिबल पैटर्न्स, जो भी पॉसिबल RSI एनालिसिस, जो भी पॉसिबल ट्रेंड लाइंस हमको दिखाई देंगी उनको हम मार्क करके थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। और आप सभी लोगों को बता दूं मैं, ईद पर कुछ लोग व्हाट्सएप पर मैसेज करके रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर ईद पे कुछ डिस्काउंट ला दीजिए कोर्स पर। तो फिलहाल आप सभी लोग देख रहे हैं कॉम्बो कोर्स पर आ गया है डिस्काउंट 2699 में आप पूरा कोर्स डाउनलोड कर सकते हैं। जिसको भी चाहिए, जो शायद कभी वेट कर रहा था ऑफर का, उन सभी को अपडेट दे दे रहा हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, सबसे ऊपर ही आपको Options For Tomorrow dot com, जहाँ पर जाके आप कॉम्बो कोर्स ऑफर में कॉम्बो कोर्स पूरा डाउनलोड कर सकते हैं। सारे टॉपिक्स उस कोर्स के अंदर कवर्ड हैं, आप देख लीजिएगा। आपको ज़रूरत हो सीखने की तो आप कोशिश करेंगे, वरना आपकी जैसी भी मर्जी हो। अब फिलहाल कोई प्रॉब्लम हो डाउनलोड करने में या कुछ भी तो seven zero one one two nine two nine six three इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप सभी लोगों के लिए एक थोड़ा सा चैलेंज है, शायद पूरा कर दें आप चैलेंज। 1000 लाइक्स का इस वीडियो पर चैलेंज है और कहीं ना कहीं ये चैलेंज अब मुझे अच्छा लगने लगा है आप लोगों को देते हुए, क्योंकि 1000 लाइक्स का मैं चैलेंज रखूँगा, ये पूरा होगा तो बहुत मज़ा आएगा अगले दिन वीडियो बनाने में। और ज़रूर कोशिश करें इस चैलेंज को पूरा करने का। अभी एक लाइक बटन दबा दें जिससे आप टेंशन फ्री हो जाएं चैलेंज से। चलिए 15 मिनट्स में आज एक बहुत बड़ा फॉल दिखाई दिया बैंक निफ्टी में भी और निफ्टी में भी, बट एज कंपेयर्ड टू, आप हमेशा रेशियो ऑफ प्रोपोर्शन देखिए, थोड़ा सा कभी आपने गौर किया हो, किया ही होगा शायद, कि निफ्टी और बैंक निफ्टी के बीच में जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छा है। मींस ऑलमोस्ट 3 टाइम्स का रिलेशन होता है। जब हम कभी देखते हैं कि निफ्टी 50 पॉइंट्स गैप अप खुलता है या गैप डाउन खुलता है तो बैंक निफ्टी हमारा 150 160 पॉइंट्स के आसपास गैप अप या गैप डाउन दिखाई देता है, क्योंकि और इंडेक्स में भी फर्क है तो थोड़ा सा इसका भी फर्क दिखाई देता है। बट आज जो फॉल आपको निफ्टी में दिखा है एज कंपेयर्ड टू वो फॉल बैंक निफ्टी में नहीं दिखा। और साथ के साथ आपको एक होमवर्क भी दे रहा हूं मैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों का चार्ट आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे चेक करना है RSI में, क्योंकि पिछले दो तीन दिन में सोच रहा था आपको ये होमवर्क देने के लिए, बट अब आप ज़रूर देखिएगा और कहीं ना कहीं दोनों में कॉमन चीज़ मिलेगी। वो कॉमन चीज़ क्या होगी अगर आप अभी करेंगे इस वीडियो के बाद तो प्लीज़ इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, फिर हम फ्यूचर में देखेंगे कि वो बात कितनी सच होती है और आपकी एनालिसिस अच्छी रही तो बहुत अच्छा रहेगा। बट मैं कहीं ना कहीं एक हिंट देकर जा रहा हूँ कि RSI को ज़रूर चेक करिएगा वनडे के चार्ट पे, निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों को वनडे टाइम फ्रेम पे।
क्योंकि अभी फिलहाल तो हम 15 मिनट्स और वन आवर का टाइम फ्रेम चेक करने वाले हैं। तो 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में निफ्टी में कहीं ना कहीं एक छोटा सपोर्ट जो है नीचे की तरफ जो दिख रहा है वो कहीं ना कहीं 19,500 दिख रहा है। Being a round number 19,500 is a good number. 19,500, 500 के डिफरेंस पे अगर लेकर चलें तो 19,500, 20,000, 20,000 था जहां से मार्केट लगातार फॉल करता हुआ आया है, क्योंकि previous all time high Nifty का 20,000 ही था, 19,990 के आसपास। इस बार मार्केट ने 20,000 क्रॉस किया, 20,190 80 के आसपास तक मूव किया और उसके बाद लगातार बियरिश फॉर्म में ही दिखाई दे रहा है। ऑलमोस्ट 700 पॉइंट्स निफ्टी फॉल कर चुका है पिछले कुछ दिनों में। इसी के साथ एक पॉइंट जो था कि आज मंथ एंड था और कहीं ना कहीं एक्सपायरी के दिन खासकर और मंथ एंड के दिन ज़्यादातर हमने चीज़ें देखी हैं कि मार्केट जो है अक्सर नेगेटिव रहती हैं और फॉल का एक्सपेक्ट दिखाती हैं। फिर कल की पोजिशनल एनालिसिस वीडियो में भी हमने देखा था कि ग्लोबल मार्केट्स लगभग नेगेटिव थे। हम यूएस की बात कर लें, यूरोपियन मार्केट्स की बात कर रहे हैं, एशियन मार्केट्स की बात कर लें, सब कुछ नेगेटिव था और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे एक हैवी RSI divergence का रिवर्सल, जो ऑलरेडी हम कल कहीं ना कहीं देख चुके थे। अब इसके कंटिन्यूएशन के लिए ऊपर हमें 19,700 को एक सपोर्ट बनाना था आज, तो ही हम फर्दर एक अच्छा मूवमेंट देख सकते थे। बट सुबह की ऑप्शन चेन में हमने 19,700 को एक रेजिस्टेंस पाया, जिसके बिहाफ पे चलते 650 को भी रेजिस्टेंस पाया और मार्केट लगातार फॉल करती चली गई। इवन 550 तक सेकेंड हाफ में रेजिस्टेंस बन चुका था, ऑप्शन चेन में हमने देखा था। और हमने सुबह रेंज भी बनाया था, आप लोगों ने पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो जरूर देखी होगी। हमने सुबह का रेंज, यही हमारा रेजिस्टेंस जोन था, बीच में हमारे पास कहीं ना कहीं ये एक सपोर्ट जोन था, ये भी ब्रेक हुआ, उसके नीचे हमारा सपोर्ट जोन 500 ही था और यही सपोर्ट जोन्स काम किए, ब्रेक हुआ, नीचे को फॉल मिला और ऊपर एक 700 पर हमारे पास था ही रेजिस्टेंस, उस पर भी काफ़ी अच्छे तरीके से मूवमेंट दिखाई दी है। तो इस बात पे लाइक ज़रूर बनता है और चैलेंज को पूरा करना है। सभी लोगों को एक और अपडेट कि सेकेंड ऑफ अक्टूबर को मैं आ रहा हूँ बनारस, बनारस, वाराणसी और बनारस जो दोनों एक ही जगह हैं। मीटअप आप कर सकते हैं, मतलब मिलने के लिए आप आ सकते हैं, कुछ देर के लिए बातचीत करना अगर चाहते हैं, आप वहीं के आसपास कहीं रहते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक OFT Varanasi meetup form दिया हुआ है, उसको ज़रूर भर दें, जिससे कि हम आपको अपडेट कर सकें फाइनल लोकेशन और टाइम। जो लोग भी आ रहे हैं उनको, अगर आप आ सकते हैं तो ही उस फॉर्म को भरें, नहीं तो कोई बात नहीं है। चल फिलहाल <coughs> कुछ सपोर्ट के लाइंस भी दिख रहे हैं। ये जो पॉइंट है 19,500 का, ये कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बन सकता है। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि एकदम एग्जैक्टली पॉइंट पे है। अब अब ऐसा कुछ नहीं बचा है कि कुछ टाइम बचा हुआ है सपोर्ट के लिए। कैसे? वन आवर के टाइम फ्रेम पे निफ्टी को एक बार चेक करते हैं। ये एक ट्रेंड लाइन है, देखिए कितने पीछे से मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके लाया हूं।
इस तरीके से। तो काफ़ी अच्छा ये ट्रेंड लाइन नज़र आ रहा है। सपोर्ट यहाँ पर भी सपोर्ट है और फिर यहाँ पर भी एक मार्केट ने सपोर्ट लिया और अब दोबारा मार्केट ऑलमोस्ट किसी उसी पोजीशन पर आकर रुक गया है। तो दिस, अगर ये सपोर्ट की तरह काम करता है मार्केट कल, तो कहीं ना कहीं 19,500 पर हैवी पुट राइटिंग दिखनी चाहिए। ओपन इंटरेस्ट भी बहुत अच्छा होना चाहिए और चेंज इन वाई भी बहुत अच्छा होना चाहिए। ये दोनों ही अगर बहुत अच्छे होते हैं तो ही मार्केट कहीं ना कहीं 500 को सपोर्ट बनाएगी। आज भी सेम नंबर हमें दिखे थे, 19,500 पर ही हैवी ओपन इंटरेस्ट और हैवी चेंज इन वाई हमें दिखाई दिया, जिसके चलते हमें 19,500 पर मार्केट ने अच्छा सपोर्ट भी लिया। लेकिन फॉल हुआ। क्यों फॉल हुआ? क्योंकि 19,500 मार्केट के लेवल से नीचे था। लेकिन अब अगर मार्केट मान लेते हैं कि फ्लैट ओपनिंग देता है या 520, 530 को जिस तरीके से देता है 50 पॉइंट के ही आसपास, और उसके चलते थोड़ा गौर करिएगा, उसके चलते मतलब 500 के आसपास होते हुए 500 पर अच्छे नंबर दिख जाएं तो 500 पर आने, आने का कोई मतलब नहीं बनता। आप 650 पे हो, 700 पे हो, तब आपको सपोर्ट 700 दिख रहा है तो फॉल बनेगा, चांस बनेंगे कि चलिए सपोर्ट नीचे है तो ये मूव कहां करेगा। अब 700 पर मार्केट था, मार्केट खुला खुल रहा है 720, 730, 700 रेजिस्टेंस है, तो ऑब्वियस सी बात है रेजिस्टेंस जोन में है तो नीचे की तरफ जाएगा। कहां जाएगा? सपोर्ट की तरफ जाएगा। सपोर्ट का है 19,500, बट अब तो मार्केट सपोर्ट पर ही है और कल भी वही लेवल सपोर्ट बनता है, तो फिर इसका मतलब क्या हुआ, नीचे तो जाने से रहा क्योंकि ये सपोर्ट है, बहुत मुश्किल है नीचे जाना, और हैवी सपोर्ट है, मार्केट भी वहीं पर रोम कर रहा है, तो इसका मतलब किसकी तरफ बढ़ेगा? वो बढ़ेगा अपने रेजिस्टेंस की तरफ, जो कहीं ना कहीं 19,700 आज रहा। कल क्या होता है, 600 भी हो सकता है, 550 भी हो सकता है, एक पॉज मोड बनाने के लिए 550 भी हो सकता है, बट होपफुली 500 और 600 का ही रेंज शायद दिखना चाहिए। 500 पे सपोर्ट और 600 पे रेजिस्टेंस। ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा कि अगर सपोर्ट हैवी है और मार्केट भी सपोर्ट के पास है तो वो रेजिस्टेंस की तरफ मूव करेगा, मतलब ऊपर की तरफ। मार्केट रेजिस्टेंस जोन में है और ऑप्शन चेन में वहीं रेजिस्टेंस दिख रहा है जहां पे वहीं आसपास मार्केट है, तो वो कहां मूव करेगा? सपोर्ट की तरफ मूव करेगा, नीचे की तरफ। अब चलिए, बहुत अच्छी बात है सर, चलिए ये हमने देख लिया रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, और हमने बोला मार्केट यहीं कहीं है तो सपोर्ट की तरफ मूव करेगा, अगर मार्केट यहाँ कहीं है तो रेजिस्टेंस की तरफ मूव करेगा। लेकिन अगर सर दो, एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस और मार्केट बीच में है तो क्या करें? तो कुछ मत करिए, सिंपल आंसर, वेट करिए। या तो सपोर्ट जोन में आए, सपोर्ट जोन में आता है, क्या अभी भी ये सपोर्ट जोन है?
तो हम रिवर्सल में ट्राई करेंगे। ऐसा तो नहीं कि सपोर्ट जोन आते आते सपोर्ट अब हमारा रेजिस्टेंस बन चुका है, जो आज हमें दिखाई दिया। कैसे? आज का एग्जाम्पल आप देखिए, 19,700 रेजिस्टेंस था, 19,600 सपोर्ट था। 700 से 600 आते आते मार्केट ने यहाँ एक पॉज लिया और उसके बाद 600 पर भी काफ़ी हैवी कॉल राइटिंग हुई और 600 बन गया रेजिस्टेंस, तो वो और अपने नीचे के सपोर्ट 500 की तरफ मूव करता हुआ चला गया। इसी तरीके से सारी चीज़ें आपको सीखनी पड़ेंगी, इसी तरीके से सारी चीज़ें एनालाइज कर पाएंगे। और ये सबसे अच्छा एनालिसिस आप कर सकते हैं अगर आप सिर्फ वन लॉट से ट्रेड करते हैं, क्योंकि अक्सर आपने ऐसा देखा होगा कि जब आप वन लॉट से ट्रेड करते हैं तो चार्ट पर नज़र रखते हैं, लेकिन अगर आप हैवी क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं तो पीएनएल पे नज़र रखते हैं। ये डिफरेंस जिस दिन आपको समझ में आ जाएगा उस दिन आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी। ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बट यही सारी छोटी-छोटी चीज़ें ही हमको सिखाती हैं कि एक्चुअल में हम क्या गलती कर रहे हैं और क्या हमें सुधारने की ज़रूरत है। तो फिलहाल ट्रेंड लाइन एक अच्छा है, लेट्स चेक कि कल हमें ऐसा तो नहीं कहीं इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन जैसा भी मिलेगा। बहुत अच्छे लेवल पर है मार्केट, 19,500 के लेवल पर है, जो कि काफ़ी एक इंपॉर्टेंट लेवल माना जाता है। और बाकी कल सुबह का ऑप्शन चेंज जरूर देखेंगे क्योंकि न्यू मंथ की एक्सपायरी शुरू होगी। अब चलते हैं हम बैंक निफ्टी की तरफ। बैंक निफ्टी का 15 मिनट का टाइम फ्रेम, कुछ लाइंस जो मैं ड्रॉ कर सकता था वो मैंने ड्रॉ की हैं, लेट्स चेक। फिलहाल ये एक ट्रेंड लाइन बहुत पीछे से चलती हुई नजर आ रही है हर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे सपोर्ट है, फिर यहाँ पर भी सपोर्ट है और यहाँ पर कल ही मार्केट ने सपोर्ट लिया है और आज फिर से मार्केट ने यहाँ पर आकर कहीं क्लोजिंग दी है। So this trend line is very beneficial और किसी हद तक 44,288 के आसपास मार्केट ने क्लोज लिया। ये वो, ये वो पॉइंट है जब हम अभी बात कर रहे थे कि सर अगर ऊपर रेजिस्टेंस हो, नीचे सपोर्ट हो और मार्केट बीच में हो तो क्या। तो अभी फिलहाल देखें, अब आप खुद ही अंदाजा लगाइए कि 44,300 के आसपास अगर मार्केट है तो रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, कहीं ना कहीं 44,500 होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। और सपोर्ट क्या होना चाहिए, कहीं ना कहीं 44,000 ऑप्शन चेन में दिखाई देना चाहिए। हालांकि मॉर्निंग में हमने ऑप्शन चेन में 44,300 पर ही सपोर्ट देखा था जब हमने सेकंड हाफ देखा था, और मार्केट ने 44,300 पे ही आकर कहीं ना कहीं सपोर्ट लिया भी था। बट अभी अगर राउंड नंबर्स के फिगर्स की बात करें तो 44,500 रेजिस्टेंस, 44,000 सपोर्ट और बीच में है 44,300। तो कल की ओपनिंग बताएगी किस तरीके का मूड रहता है बैंक निफ्टी। का तो हमने देख लिया कि चलो एक सपोर्ट लेवल के आसपास है 19,550, बट छोटा गैप अप या गैप डाउन होता है तो वो कंसीडर थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि 50 पॉइंट्स निफ्टी के लिए बहुत हैं, क्योंकि वो 50 पॉइंट्स यहाँ 120 पॉइंट्स ऑलमोस्ट लगभग सिमिलर है, 130 पॉइंट्स।
तो उस बात पे ध्यान रखना है, अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। और मॉर्निंग में आप लोग बिना ऑप्शन चेन को देखें, कोशिश करें मार्केट को एनालाइज करें पहले, और बिना ऑप्शन देखे कोशिश ना करें, ट्रेड अवॉइड करें, सबसे सिंपल है, क्योंकि नई एक्सपायरी शुरू हो रही है। बस मेन बात ये है, क्योंकि अगर एक्सपायरी पुरानी होती तो आगे का भी चलो हम दिख जाता कि भाई क्या है, कैसे राइटर्स बैठ रहे हैं, कहाँ पे सेलिंग कर रहे हैं ज़्यादा, वो चीज़ें हैं। तो सुबह के ऑप्शन चेन बिल्कुल मिस मत करिएगा। हम नाइन थर्टी, नाइन फोर्टी फाइव के आसपास करते हैं, नाइन फिफ्टी के आसपास। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब बटन दबाइए, नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, तो मोबाइल पर आपके टनंग से सुबह नोटिफिकेशन आ जाएगा, वीडियो देख लीजिएगा अगर आपको अच्छा लगेगा तो। फिलहाल इसी तरीके से ये अब पैटर्न की बात अगर हम करें तो फिलहाल कहीं ना कहीं एक सपोर्ट जोन के आसपास मार्केट है, और होपफुली कहीं ना कहीं बहुत छोटा ग्रीन कैंडल बनता अगर 15 मिनट और भी मार्केट के पास होते, और वो ग्रीन कलर बनते हुए मार्केट शायद शायद ये मूवमेंट लेती सिर्फ इस मूवमेंट तक। क्यों? क्योंकि RSI हमारा 40 के नीचे जा चुका था, जो कहीं ना कहीं एक 40 को रीटेस्ट कर सकता था और फिर फर्दर शायद हमें फॉल दिखाई देता। तो क्या लेवल हो सकते थे? ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट अगर बुलिश होता भी इस पैटर्न को बनाते हुए तो कहीं ना कहीं इस लेवल पर आता जो 44,400 के लेवल पर था, 100 पॉइंट, और उसके बाद फिर अपना मूवमेंट नीचे की तरफ करता तो एक अच्छा मूव शायद नीचे की तरफ मिलता। तो अगर ऐसा ही कुछ सिनेरियो कल सुबह हमें दिखाई देता है तो वो चीज़ें हम देख सकते हैं। और मार्केट इस ट्रेंड लाइन को तोड़ता है तो कहीं ना कहीं एक पुल बैक लेने की कोशिश ज़रूर करेगा ब्रेकडाउन के बाद, और वो पुल बैक अगर सस्टेन किया और ट्रेंड लाइन पर रीटेस्ट हुआ तो फिर एक बड़ा फॉल दिखेगा। वो कहानी कल की है। हो सकता है मार्केट आपको यहीं से कहीं सपोर्ट लेता हुआ नजर आए, तो फिर ऊपर भी एक ट्रेंड लाइन है जो ड्रॉ है, वो लोग आप भी चार्ट में ड्रॉ कर लेना, कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस जोन है। तो अगर मार्केट ये बुलिश पैटर्न बनाता भी है तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर कहीं अलर्ट हो जाना चाहिए 44,500 this means, और 44,500 बटन ऑब्वियस कल हमें एक रेजिस्टेंस दिखेगा ही, क्योंकि मार्केट 44,280 70 के आसपास दिखाई दे रहा है। So will check tomorrow. One hour के टाइम फ्रेम पे एक बार बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी वही एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है, मार्केट ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं उसी ट्रेंड लाइन पे आके क्लोज हुई है। तो अब हमें ये देखना है कि क्या ये सपोर्ट काम करता है और क्या मार्केट एक सपोर्ट लेने की कोशिश यहाँ से करती है। हालांकि RSI को अगर हम बैंक निफ्टी को में RSI को थोड़ा सा एनालिसिस करें तो RSI जो है कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ गेन करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि RSI लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। और जो हम बात कर रहे थे ना लोअर लोज की बात करें सर, ये एक लोअर लोज हो गया, ये एक लोअर लोज हो गया, ये एक लोअर लोज हो गया, लेकिन ये लोअर लोज अब जो है कहीं ना कहीं हमारे बराबर आ चुका है। कल की वीडियो एक बार जरूर देखिएगा, जो शाम को पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो है, पोजीशन एनालिसिस वीडियो है, वो जरूर देखिएगा। हमने वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश की थी कि कब हमें पता चलता है या कब एक सिनेरियो दिखाई देता है कि मार्केट अब जो लगातार फॉल कर रहा था वहाँ कहीं ना कहीं एक रिवर्सल लेने की कोशिश करता है। हम इसी पॉज मोड की बात कर रहे थे कि कोई हमें लोअर लो सामने लेवल पर नहीं दिख रहा है, जो अब दिखाई दे रहा है दो लोअर लो सेम लेवल पर, नहीं तो हर लोअर लो जब तक नीचे बनता रहता है तब तक लगातार डाउन ट्रेंड ही कंटिन्यू रहता है। अभी पहला एक पॉज मोड दिखा है, let's say कि ये पॉज मोड कितना काम करता है, क्या फिर से मार्केट कुछ इस तरीके का मूवमेंट देने के बाद एक यहाँ पर लोअर लो बनाने की कोशिश करे, फिर ये लोअर लोज हायर लोज में बदलना शुरू हो जाते हैं और मार्केट कहीं ना कहीं अप ट्रेंड में चलना शुरू हो जाता है। तो कल सुबह का option chain might be very important for you, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, do subscribe the channel और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस तरीके का वीडियो रहा पूरा, आपको किस तरीके का पसंद आया नहीं आया, क्या कमियां हैं, क्या अच्छी चीज़ें हैं, क्या चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं और भी अच्छे तरीके से एनालाइज करने के लिए कोई टाइम फ्रेम या कुछ भी, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और पहुंचाएं अपनी ख्वाहिश जो भी है, कोशिश करेंगे हम ज़रूर। आ, सभी लोगों को एक बार बता दूं जो भी पहली बार आए हैं, 2 लाख सब्सक्राइबर्स पूरे होने पर हमने एक गिव अवे किया था, जिसमें हमने गिव अवे गिफ्ट भी एक आनंद जी को दिया था मुंबई में, और वह मुंबई जाकर ही दिया था। तो नेक्स्ट गिव अवे 2,25,000 सब्सक्राइबर्स पर ही है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करें चैनल को और जल्दी से वो पड़ाव जो है पूरा करें जिससे कि हम नेक्स्ट गिव अवे कर सकें और रैंडम कोई भी एक combo course student lucky winner बन सकता है। और पिछली बार आनंद जी बने थे, कॉम्बो कोर्स स्टूडेंट थे, चैनल सब्सक्राइब किया हुआ था और वो मुंबई में थे, तो मुंबई जाकर ही मैंने वो गिफ्ट दिया था और वहाँ एक मीटअप भी किया था। तो नेक्स्ट गिव अवे कहाँ निकलता है, कौन जीतता है, कौन रैंडम विनर होगा, क्या लोकेशन होगा, मुझे भी नहीं पता। बस जल्दी से जल्दी उस डेट को लाइए जिससे कि हम उसका इंतजाम कर सकें। उसके लिए सिर्फ आपको पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है जिससे कि हम एटलीस्ट उस माइलस्टोन पे पहुंचें 2,25,000 सब्सक्राइबर्स पे, और फिर कॉम्बो कोर्स की स्टूडेंट्स की जितनी भी लिस्ट है उसमें से कोई एक रैंडम लकी विनर निकालते हैं और करते हैं मीटअप, फिर से फिर से मिलेंगे, बातचीत करेंगे, अच्छा लगेगा। इसी तरीके से अपना ध्यान रखें, खुश रहें और वीडियो को शेयर करते रहें। बाकी लाइक तो आपको करना ही है, 1000 लाइक्स। मिलते हैं कल सुबह मॉर्निंग में ऑप्शन वीडियो के साथ। Thank you.